शहीद आजम भगतसिंह, राजगुरू और सुखदेव का सत्तासीवां बलिदान दिवस समारोह तेईस मार्च को जोश खरोश के साथ मनाया गया। इस मौके पर विभिन्न संगठनों की ओर से कार्यक्रम आयोजित किए गए।
शहीद भगतसिंह, शहीद भगतसिंह।
Alwar के भगतसिंह चौराहे पर बलिदान दिवस की पूर्व संध्या पर भगतसिंह की प्रतिमा के समक्ष मोमबत्तियां जलाकर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। जोश ग्रुप एवं उड़ान सोसाइटी और शहीद बलिदान सेवा समिति के सदस्यों द्वारा भगतसिंह प्रतिमा पर पुष्प अर्पित किए गए। इस दौरान Alwar पुलिस अधीक्षक राहुल प्रकाश ने भी मोमबत्ती जलाकर भगतसिंह, राजगुरू और सुखदेव के बलिदान को याद करते हुए युवाओं को उनसे सीख लेने का आह्वान किया।
आज के इस दिन में जबकि शहीद आज़म भगतसिंह जी के शहादत की पूर्व संध्या पे हम सभी यहाँ पे एकत्रित हुए हैं, तो मैं मानता हूँ कि इस महान शहीद और भारत माता के पुत्र के लिए जो हम यहाँ पे आज खड़े हुए हैं, यह एक प्रेरणा का दिन है और एक प्रतिबद्धता का दिन है। आज के दौर में जब हम देख रहे हैं कि हमारे युवा बहुत छोटी छोटी चीज़ों के लिए, और बतौर बतौर पुलिस अधीक्षक मैं देखता हूं कि हमारे नवयुवक जो हैं वो छोटे छोटे आकर्षणों में अपने आप को मोहित करके जो रास्ता उन्हें चुनना चाहिए उससे भटक रहे हैं। उस समय इस तरह का कार्यक्रम जो है हमारे युवाओं को जरूर एक नया रास्ता दिखाएगा और एक नया संदेश। शहीद आजम भगतसिंह है, ये लोग इतने बड़े प्रतीक है कि हमें और किसी प्रतीक की आवश्यकता ही नहीं है, हमें जरूरत नहीं है। हमारे पास इतने सारे महान लोगों की, शहीदों की और जिन लोगों ने अपने प्राणों को न्यौछावर किया भारत की आज़ादी के लिए, उनकी प्रेरणा है कि हमें ज़रूरत नहीं है कि हम छोटे छोटे आकर्षणों की तरफ जाएं। आज का दिन हमें यह प्रतिबद्ध होने का है, यह वचन देने का है अपने देश को, अपनी भारत माँ को, कि हम लोग शहीद आजम के बताए हुए रास्ते पर चलेंगे और अपने देश में जितने भी विघटनकारी तत्व हैं, चाहे वो प्रांतवाद हो, भाषावाद हो, जातिवाद हो, धर्म का हो, इनको हम तिलांजलि देंगे। जय हिंद।
वहीं कांग्रेस जिलाध्यक्ष टीकाराम जूली, इतिहासविद हरिशंकर गोयल, सभापति अशोक खन्ना, कर्मचारी नेता मूलचंद गुर्जर, उपभोक्ता संरक्षण समिति से राजेश कृष्ण से सहित प्रमोद मलिक और अनेक संस्थाओं के प्रतिनिधि भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। इस दौरान भारत माता की जय, वंदे मातरम के जय घोष के साथ भगतसिंह, राजगुरू और सुखदेव की शहादत को याद किया गया।
शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर वर्ष मेले, वतन पर मिटने वालों का बाकी यही निशा होगा। आज भगतसिंह जी की शहादत के अवसर पर आज यहाँ पे पूर्व संध्या पे हर वर्ष ही कार्यक्रम होता है और जोश ग्रुप के द्वारा ये कार्यक्रम आयोजित कराया जाता है। मैं धन्यवाद देता हूँ जोश ग्रुप को और उड़ान सोसाइटी को जो लगातार इस प्रकार के कार्यक्रम आयोजित करती है। और सबसे बड़ी बात जो है, जो भगतसिंह के नाम से जो प्रेरणा मिलती है वो पहली प्रेरणा युवाओं को मिलती है और एक युवाओं के अंदर जज्बा पैदा होता है अपने देश के लिए कुछ करने का, अपने देश के ऊपर मर मिटने का। देश के ऊपर जो अंग्रेजों का जो राज था, उस राज को जिस प्रकार युवाओं ने इस आजादी के अंदर शामिल होकर उखाड़ के फेंका है, आज वही जरूरत युवाओं को फिर से है कि देश के अंदर जो करप्शन, भ्रष्टाचार जो बढ़ रहा है, उसको उखाड़ फेंकने के अंदर भी युवा आगे बढ़े और सही मायने में भगतसिंह को सच्ची श्रद्धांजलि युवाओं की तरफ से ये हो।
वहीं भगतसिंह सर्किल पर शुक्रवार को शहीद दिवस के मौके पर भक्ति गीत कार्यक्रम भी रखा गया। यहां मुख्य अतिथि भंवर जितेंद्र सिंह सहित शहर के गणमान्य व्यक्ति मौजूद रहे। वहीं हुक्म रौनक एंड पार्टी के द्वारा भक्ति गीत कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए।
प्यार किए जा, प्यार की बात है, प्यार किए जा, प्यारी बात। हिर्स हवस की मंडी में अनमोल रतन बिक जाते हैं, मुल्लाओं के ताबीज़ बिकते हैं, पंडित के भजन बिक जाते हैं, मुल्लाओं के ताबीज़ बिकते हैं, पंडित के भजन बिक जाते हैं। तो स्कूल अच्छा है कि दाखिल जिसमें हर एक कौम के इंसान का बच्चा है। यहाँ से दूर रहती है हर एक मजहब की बीमारी, यहाँ का प्यार मजहब है, यहाँ हर चीज है प्यार।
का अभिनंदन। हमारे देश में हिंसा और अहिंसा दोनों का ही आज़ादी के आंदोलन में योगदान रहा है। हमारे भगतसिंह, राजगुरू और सुखदेव के साथ साथ चंद्रशेखर आज़ाद को हम सब याद करते हैं, लेकिन Alwar के क्रांतिकारी पंडित विशंबर दयाल, जिन्होंने कि कैंप से बहुत बड़े आंदोलन लड़े और काकोरी कांड में भी रहे और आपको भगतसिंह को जेल से छुड़ाने के प्रकरण में भी रहे, उनको हमें याद जरूर करना चाहिए।
शहीद भगतसिंह, सुखदेव और राजगुरू के बलिदान दिवस के मौके पर उनका सतासीवां बलिदान दिवस आज मनाया जा रहा है। Alwar में कार्यक्रम पिछले चौंतीस सालों से आयोजित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम के पीछे मुख्य उद्देश्य है कि जिन शहीदों ने अपना बलिदान देकर फांसी पे तख्ते पर चढ़कर अपने अपनी आहुति दी, अंग्रेज सरकार को बाहर भगाया। हमें दुख इस बात का है कि आज़ादी के बाद पिछले सत्तर सालों में जो भी सरकारें आई है उन्होंने शहीदों की कुर्बानियों को बड़े षड्यंत्र पूर्वक भुलाने का प्रयास किया गया है। बड़ा अजीब देश बन गया है। उन शहीदों को हम याद करें, उनको नमन करें, उनको प्रणाम करें, इसलिए कार्यक्रम का आयोजन किया गया है।